यूपी में एक वक्त ऐसा था कि गुंडों का, माफियाओं का बोलबाला था। शाम होते ही लोग घर से बाहर निकलने में डरते थे, लेकिन आज गुंडों और माफियाओं को बाहर निकलने में डर लगता है कि कहीं उनका एनकाउंटर ना हो जाए। बता दें कि यूपी में लगातार एनकाउंटर की खबरें सामने आती रहती हैं। जब से सीएम योगी ने सत्ता संभाली है तब से ही लगातार एक्शन देखने को मिल रहा है। अपराधियों पर शिकंजा कसता जा रहा है। योगी पुलिस अपराधियों पर तगड़ा एक्शन ले रही है। कभी बहन बेटियों के साथ हैवानियत करने वालों का एनकाउंटर हो रहा है तो कभी दबंग बदमाशों पे बुलडोजर चलाया जा रहा है। अपराध और अपराधियों पर नकेल कसी जा रही है और बेगुनाहों को बराबर का इंसाफ दिया जा रहा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। आज आपको बताएंगे भरे बाजार में हुए जुर्म और Meerut पुलिस के तगड़े एक्शन के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। भरे बाजार में मारी गोली, Farhan ने किया लड़की से छेड़छाड़, Meerut पुलिस एक्शन में। दरअसल उत्तर प्रदेश के Meerut में Sophia नाम की एक युवती की Farhan नाम के युवक ने गोली मारकर हत्या कर दी। आरोप है कि हत्या से पहले Farhan युवती से छेड़छाड़ करने की कोशिश कर रहा था। हत्या करने के बाद वो फरार हो गया। पुलिस मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल कर रही है। जानकारी के अनुसार Meerut के थाना फलावदा क्षेत्र की रहने वाली एक युवती Sophia 22 जनवरी सुबह अपने घर से दवाई लेने जा रही थी। इसी दौरान Farhan मलिक रास्ते में आकर उससे छेड़छाड़ करने लगा। वो उसका रास्ता रोकने लगा। युवती ने जब इसका विरोध किया तो वो उसके साथ हिंसा पर उतारू हो गया और कुछ देर बाद उसने तमंचा निकालकर उसे गोली मार दी। गोली लगने से तुरंत ही युवती की मौत हो गई। हत्या का आरोपित Farhan गोली मारने के बाद घटनास्थल से फरार हो गया। युवती के परिजन जब तक घटनास्थल पहुंचे तब तक उसकी जान जा चुकी थी। वहीं घटनास्थल पहुंची पुलिस ने जानकारी लेकर Farhan की तलाश चालू कर दी है। हालांकि युवती के परिजन कार्रवाई से संतुष्ट नहीं हैं और आरोपित के घर बुलडोजर चलाने की मांग कर रहे हैं। घटनास्थल का Meerut के देहात क्षेत्र के पुलिस अधीक्षक ने भी दौरा किया है। उन्होंने मीडिया से की बातचीत में बताया कि थाना फलावदा के मोहल्ला भगत सिंह में 18 वर्षीय युवती Sophia दवा लेने जा रही थी। युवती के पड़ोस में रहने वाले युवक Farhan ने उसकी गोली मारकर हत्या कर दी। युवती के शव का पंचनामा करके पोस्टमार्टम की कार्रवाई की गई है। मामले में पुलिस ने एफआईआर भी दर्ज कर ली है और Farhan की धरपकड़ का प्रयास भी कर रही है। जानकारी में सामने आया है कि Farhan का इस युवती के साथ पहले प्रेम प्रसंग था। परिजनों का कहना है कि Farhan उनकी बेटी के साथ कई दिनों से छेड़छाड़ कर रहा था। पुलिस के पहुंचने पर परिजनों के हंगामा करने की भी खबर है। एसपी देहात ने उन्हें मामले में कड़ी कार्रवाई का आश्वासन दिया है। वहीं आपको ऐसे ही एक और मामले के बारे में चलिए विस्तार से हमारी इस स्पेशल स्टोरी में बताते हैं।
दरअसल कुछ समय पहले उत्तर प्रदेश के बांदा में तीन तलाक का सनसनीखेज मामला सामने आया था। दहेज में स्कॉर्पियो की डिमांड ना पूरी होने पर शौहर ने अपनी पत्नी को तीन तलाक दे दिया। पीड़ित महिला ने POLICE से शिकायत कर आरोपियों पर कड़ी कार्रवाई की मांग की है। फिलहाल POLICE ने पांच लोगों के खिलाफ दहेज उत्पीड़न समेत अन्य गंभीर धाराओं में एफआईआर दर्ज की है। मामला पैलानी थाना क्षेत्र का है। यहाँ की रहने वाली महिला ने POLICE शिकायत के दौरान बताया कि उसकी शादी 2015 में मुस्लिम रीति रिवाज से फतेहपुर जिले में हुई थी। पिता ने शादी में 15 लाख रुपए दहेज देकर विदा किया था। आरोप है कि शादी के बाद से पति समेत अन्य ससुराल वालों ने दहेज में स्कॉर्पियो की डिमांड की, ना मिलने पर शारीरिक और मानसिक रूप से प्रताड़ित करता था। पीड़िता का यह भी आरोप है कि पति दूसरी शादी करने की धमकी देता है। जुलाई माह में उसने मारपीट कर घर से भी निकाल दिया था। तब से महिला मायके में रह रही है। महिला ने बताया कि बीते दिन उसका पति मायके जाकर जबरन लाई झगड़े करने लगा और दहेज में स्कॉर्पियो ना मिलने से उसने सबके सामने तीन बार तलाक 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 बोलकर तीन तलाक दे दिया। मामले में POLICE ने कही ये बात। पैलानी थाना के प्रभारी अनिल कुमार ने बताया कि दहेज के लिए तीन तलाक देने का मामला संज्ञान में आया है। महिला ने अपने पति समेत ससुराल वालों पर प्रताड़ना और पति पर तीन तलाक देने का शिकायत पत्र दिया है। तत्काल एफआईआर दर्ज की गई है। मामले में आगे की कानूनी कार्रवाई की जा रही है। आरोपियों के गिरफ्तारी के प्रयास भी किए जा रहे हैं। वहीं ये तीन तलाक का कोई पहला मामला नहीं है, बल्कि इससे हट के चलिए अब आपको हम एक मामले के बारे में बताते हैं। दरअसल यूपी के अंबेडकर नगर में मंचलों की करतूत से परेशान इंटरमीडिएट की छात्र की मौत के बाद तीनों आरोपियों ने POLICE गिरफ्त से भागने की कोशिश की। इस दौरान आरोपियों ने POLICE कर्मियों की बंदूक छीनने की भी कोशिश की और फायरिंग भी की। इसके बाद जवानों ने जवाबी कार्रवाई में उन्हें गोली मार दी। POLICE एनकाउंटर में आरोपी शहबाज और फैसल के पैर में गोली लगी, जबकि तीसरे आरोपी का भागते वक्त गिरने से पैर टूट गया। दरअसल शुक्रवार को स्कूल से लौटते वक्त कुछ युवकों ने छात्र से छेड़खानी की थी और उसका दुपट्टा खींच लिया था। इससे छात्र साइकिल से सड़क पर गिर गई और गाड़ी से टकराने के बाद मौके पर ही उसकी मौत हो गई। इस घटना से छात्रा का परिवार सदमे में है। मृतक लड़की के पिता ने बताया कि उसकी बेटी बायोलॉजी की छात्रा है, पढ़ाई में बेहद अच्छी थी और डॉक्टर बनना चाहती थी। पिता सभाजीत वर्मा ने बताया कि मौखिक तौर पर POLICE वालों से एक हफ्ते पहले इन मंचलों की हरकतों को लेकर शिकायत की थी, लेकिन POLICE ने कोई सुध नहीं ली। अगर उस वक्त कार्रवाई हुई होती तो आज उसकी बेटी जिंदा होती। बता दें कि छात्रा की मौत के बाद POLICE ने तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया था।
मृतक की दोस्त ने क्या बताया? लड़की अपने दोस्तों के साथ स्कूल से वापस घर आ रही थी। मृतक छात्र की दोस्त ने रोते हुए बताया कि शहबाज, फैसल और एक अन्य लड़का पीछा कर रहे थे। वो पहले भी ऐसा कर चुके हैं। शुक्रवार को सीधा दुपट्टा खींच लिया, जिसकी वजह से वो साइकिल से गिर गई। पीछे से फैसल ने उसके ऊपर बाइक चला दी। जब तक मैं पहुंची उसके मुंह से खून आ रहा था, वो कुछ बोलने की हालत में नहीं थी। वहीं अस्पताल में उसे मृत घोषित कर दिया गया। मृतक छात्रा के पिता ने बताया कि उसकी मां का देहांत आठ साल पहले हो चुका है। पढ़ाई के साथ साथ उसकी बेटी घर के भी सभी काम करती थी। पिता ने कहा कि बेटी को इसलिए पढ़ाने भेजा था कि वो बुढ़ापे का सहारा बनेगी। पॉस्को एक्ट में भी केस दर्ज। वहीं घटना को लेकर अंबेडकर नगर के एसपी अजीत सिन्हा ने बताया कि छात्रा पर हमले के आरोपी शहबाज और फैसल की मेडिकल के दौरान भागते वक्त POLICE एनकाउंटर में पैर में गोली लगी है। तीसरे आरोपी का पैर टूटा है। अधिकारी ने बताया कि आईपीसी की धारा 302 के साथ ही पॉस्को एक्ट में भी केस दर्ज किया गया है। लड़की की मौत के बाद लापरवाही के आरोप में हंसवर थाना अध्यक्ष को एसपी ने सस्पेंड कर दिया है। खैर, आए दिन मुठभेड़, अपराध, हाथापाई जैसे मामले सामने आते रहते हैं, जहां योगी POLICE चुन चुन के अपराधियों को उनके किए की सजा देती है। कोई भी अपराधी POLICE और सीएम योगी की पैनी नजर से बच नहीं सकता। हर एक गुनहगार को योगी के हंटर की मार पड़नी है। आज के स्पेशल स्टोरी में बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।